हेलो दोस्तों चेटा कि देखे आप यह इसकोरण की ओक्टाविया है 2016 का मोडल है इसका एसी चालू करने के बाद कुलिंग टेंपरेचर आप देखिने ए 17.3 पे आ रहा है इसे नीचे नहीं जा रहा है, बहुत बहुत-बहुत बहुत बहुत time के बाद लगबक बहुत टाइम के बाद लगबक आता है पंदर है, पंदर है से नीचे और आई ही नहीं रहे तो हमने इसको डाइगनोस किया, डाइगनोस करने के बाद मालूम पड़ा कि इसका जो गॉम्प्रेसर में कंट्रोल वाल है, तो वाल प्रोपर काम नहीं कर रहे है, जो के मै चालो होने के बाद भी लगवर 20, 40, 50, 50 का प्रेशर बता रहा है, 50 प्रेशर बता रहा है, 25 के भी जाना चाहिए, इसके इसे क्ली में रहा है, तो यह इसका स्कॉंप्रेसर दिखनी रहा है, यहां को फोल के फिर आपको दिखाँ है, जैसा कि आप देख रहे हैं, सबसे पहले म लग निकालने के बाद यह वाली सॉफिट निकाल देने का इजूली, और यह बाहर आ जाएगा, खीच पेसे, देख रहे हैं, वाल, यह जुनी वाली वाल है, और यह रही नहीं वाली वाल, मतलब नहीं वाल तो नहीं है, यह फ्रेश वाल है, दूसरे कॉंप्रेसर का मैं इ यह बाहर आगे फिक चेक करेंगे, पुलिंक प्रोपर हो रहा है कहानी कि अजा के आप देख रहें, इसमें लगा दिया हूँ, अब फिटिंग भूख रहे, जैसा के आप देख रहे है, मैं इसका सॉफिट होग रहे है, वाल होग है, प्रोपर लॉग होग है, सब बैठा द पांच मिनार के लिए पांच मिनार के लिए आप देख देख रहे वेक्यूम कमपिलीट हो गया है अब हम इसमें गैस मारेंगे कि सारे कि चार्तो कि रहा हम गैस मार गी आऊंगे चलो फिर अब हम अंदर जाते हैं गारी चालू करते हैं फिर एसी चालू करते हैं फिर पंपिंग देखेंगे कितना बना रहा है जैसा कि आप देख रहे मैं अंदर घारी चालू किया हूँ फिर एसी चालू किया हूँ आप देख पा रहे हैं मैं एसी चालू किया हूँ पिर अब हम अंदर जाते हैं, जैसा कि आप देख रहे हैं, हमने ऐसी चालू रखा था, ऐसी चालू है, और कुलिंग टेंपरेचर 8.6 देख लिजे, जो के पंद्रे से नीचे नहीं जा रहा था, और कॉंप्रेसर पंपिंग नहीं बना रहा था, आपको मैंने सब लाइब दि आउटसाइड टेंपरेचर भी आपको दिखा देता हूँ कि आउटसाइड टेंपरेचर कितना है, आप देख पार है, 30.5 डिगरी सेंटिग्रेट आउटसाइड का टेंपरेचर बता रहा है,